आज हम हिंदी साहित्य के विभिन्न कालों के बारे में चर्चा करेंगे। पहला काल है आदिकाल, दूसरा भक्ति काल, तीसरा रीतिकाल और चौथा आधुनिक काल। आदिकालीन रचनाओं में राजाओं के वीरताओं का वर्णन हुआ था। उसके बाद आते हैं भक्ति काल। आदिकालीन रचनाओं से ऊब होने के कारण लोगों के मानो दिलों में ये चिंता होने लगा। इनके ये रा, इन राजाओं के ऊपर भी कोई शक्ति है तो उस शक्ति को पहचानने की कोशिश वे करने लगे। इस प्रकार ईश्वर की ओर लोग मुड़ने लगे। इस प्रकार भक्तिकाल का आविर्भाव हुआ। भक्तिकाल के बारे में हम अगले क्लास में विस्तृत रूप से पढ़ेंगे। अभी ज़्यादा कुछ कहना नहीं चाहूँगा मैं। इसके बाद आते हैं रीतिकाल। रीतिकाल में आते ही कविताओं के कुछ नियम आने लगे, जैसे अलंकार होना चाहिए, वृत्त होना चाहिए, जैसे कुछ। और उसके बाद आते हैं आधुनिक काल। आधुनिक काल यानी हम जिस ज़माने में अब जी रहे हैं उस काल। आधुनिक कालीन रचनाओं की विशेषता यह है, इसमें सामान्य लोगों को भी स्थान मिलने लगे। प्रेमचंद, जयशंकर प्रसाद, अज्ञेय जैसे कई साहित्यकार आधुनिक कालीन रचनाओं में सामान्य लोगों को स्थान दिया और इस प्रकार कई तरह के विधाओं में भी, विधाएँ भी आधुनिक काल में आने लगा, जैसे कहानी, उपन्यास, रिपोर्ताज, लघुकथा, कविता, अकविता जैसे कई विधाओं में साहित्य बांटे गए। ये इतनी जानकारी साहित्य के, हिंदी साहित्य के बारे में खासकर हमें होना चाहिए।